नमस्कार प्रिय मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से आप सबको मैं बताऊंगा अक्टूबर के मंथ में जन्मे हुए जातक कैसे होते हैं, इनका रंग रूप, इनके जीवन का कार्य क्षेत्र और इनके जीवन में इनका अगर भाग्योदय होता है तो किस एज में होता है, इनका दाम्पत्य जीवन कैसा होता है, इनका एजुकेशन का क्षेत्र कैसा होता है, ये संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सबको दूंगा। जैसा कि आप सब जानते हैं, हर मंथ में किसी ना किसी का जन्म होता है, लेकिन हर व्यक्ति का भाग्य एक जैसा नहीं होता। आपके प्लैनेट्स के प्रभाव के कारण आप किस मंथ में जन्म लिए हैं, ठीक उसी प्रकार से उस एज में ही आपका भाग्योदय होता। इसके पहले आप कितना भी कर्म कर लें, कई बार आप अपने भाग्य का इंतजार करते हैं, सफलता आपको अपने कर्म के द्वारा नहीं मिलती। जब आपका भाग्य आपको सपोर्ट करता है तो थोड़ा भी कर्म करने के बाद मेरे मित्र एक अच्छा लाभ आपको जीवन में प्राप्त हो पाता है। क्या अक्टूबर के मंथ में जन्म लिया हुआ जातक जीवन में बहुत संघर्षशील होता है। संघर्ष के साथ में ऐसे जातकों को एक अच्छी सफलता मिलती है। अगर बात करूं तो अक्टूबर के मंथ में जन्म लिया हुआ जातक का भाग्य लगभग 28 से लेकर के 38 वर्ष के बीच में अक्सर भाग्योदय होता है। जीवन में आर्थिक तंगी के अभाव के कारण एजुकेशन में कहीं ना कहीं दिक्कतें होती हैं। शादी ऐसे जातकों का लगभग एज मैं देख रहा हूं तो 24 से लेकर के 26 वर्ष की एज में ऐसे जातकों का विवाह होता है। संतान सुख में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, लेकिन संतान ratna को प्राप्त जरूर कर पाते हैं। एजुकेशन का क्षेत्र काफी अच्छा होता है। ऐसे जातक जल्दबाजी के कारण कई बार अपने जीवन में महत्वपूर्ण समय को बर्बाद कर देते हैं। व्यापार करते हैं तो इंडिविजुअल खुद करते हैं, साझेदारी का कोई भी कार्य करना इस मंथ के जातक बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। जो करेंगे सो अपना खुद करने का प्रयास करते हैं। ऐसे जातकों के लिए दो सुझाव, क्या एक तो जल्दबाजी पे नियंत्रण करें और अपने आत्म कॉन्फिडेंस को थोड़ा सा बढ़ाएं। आत्म स्वाभिमान से समझौता बिल्कुल नहीं कर सकते इस मंथ के जातक।
लेकिन एक चीज का विशेष करके आपके ऊपर बोल सकते हैं कि एक दैवीय शक्ति है। किसी नए कार्य करने की रुचि, किसी नए कार्य में अगर आप कोई नया चीज सीखना चाहते हैं, उसमें आपकी एक अच्छी रुचि होती है और जिस पे आपने एक बार फुल कॉन्फिडेंस से अगर आपने मन बना लिया है तो उसको आप जीवन में प्राप्त करके ही बैठते हैं। अक्सर अपने कर्म को अपना भाग्य समझते हैं, जिसके द्वारा अपने जीवन में एक अच्छा लाभ प्राप्त कर पाते हैं। अगर आपके मन में भी कोई प्रश्न है, कोई सवाल है, तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। अपनी पत्रिका का संपूर्ण समाधान मेरे द्वारा घर बैठे आप प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। पुनः किसी अन्य विषय, अन्य टॉपिक को लेकर के मैं चर्चा करूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।